हाँ जी, सारा बयान राम राम। मैं आपके साथ राजेंद्र प्रसाद बबलू खोखर। देखो थोड़ा लेट हो गया हूँ एक दो मिनट, इसके लिए मैं आपसे माफ़ी चाहता हूँ। तो अपना चैप्टर शुरू करते हैं। देखो मुगल प्रशासन के ऊपर, ठीक है। हर बार अगर यूनिट वगैरह आती है कि मुगल प्रशासन के बारे में आपसे कोई क्वेश्चन पूछे तो उसके ऊपर भी जवाब देने हैं। UppCS या यूपीएससी में कितने जने आए? तीन चार तेरह जने अभी लाइव है। देखो चैप्टर शुरू करते हैं इसी के साथ, ठीक है। मेरी आवाज़ आ रही है सबको सारों clear? Ravi Kumar Kushwaha motivation, good evening भाई, ठीक है। देखो आज का चैप्टर है मुगल प्रशासन या मुगल शासन जो व्यवस्था थी। देखो UppCS या यूपीएससी हर बार एक दो टर्म पूछती है मुगलों के बारे में कि मुगलों का प्रशासन या शासन कैसा रहा था, उसके बारे में। तो इस टॉपिक में हम क्या क्या पढ़ेंगे। इस टॉपिक में सबसे पहले हम उनकी सेंट्रल व्यवस्था देखेंगे, प्रांतीय व्यवस्था देखेंगे, जिलों की व्यवस्था देखेंगे कि जिलों में कौन से अधिकारी थे, परगने में कौन से अधिकारी, परगने का मतलब तहसील लेवल के स्तर पे कौन से अधिकारी थे, ठीक है, गांव लेवल पे कौन से अधिकारी थे, मुगलों की लगान व्यवस्था क्या थी, इसके बारे में यूपीएससी ने या UppCS ने क्वेश्चन पूछे हैं। ऋषभ कुमार भाई आपको भी गुड इवनिंग, ठीक, इसके बारे में क्वेश्चन पूछे हैं। तो हम लोग शुरुआत करते हैं इस चीज के ऊपर, इसी चैप्टर में शुरुआत यहां से। देखो सबसे पहले अगर प्रशासन की बात करें, आज भी हम बात करते हैं, आज की प्रेजेंट टाइम की बात कर रहा हूं मैं, मॉडर्न इंडिया की। हमारा भी प्रशासन तीन भागों में कौन कौन से हैं? केंद्रीय, स्टेट और कॉन्करेंट लिस्ट, तीनों लिस्ट है। और वैसे भी देखें तो ऊपर कौन है? सेंटर, बीच में स्टेट, नीचे ग्रामीण लेवल का। तो यहां पर हम पहले बात करेंगे मुगल प्रशासन में तो केंद्रीय शासन व्यवस्था की। तो केंद्रीय शासन व्यवस्था में हम बात करेंगे केंद्रीय मंत्रिमंडल की, वहां के मंत्रिमंडल की। देखो आज भी बहुत सारे लोग कहते हैं, देखो मैंने यहाँ पे एक पिक लगाई है, इस पिक को थोड़ा गौर से देखने की कोशिश करना। मैंने यहाँ पे बोला केंद्रीय शासन व्यवस्था, तो इंडिया के कॉन्स्टिट्यूशन में केंद्रीय शासन व्यवस्था कहां से शुरू होती है, कौन सा पार्ट है? देखो इंडिया का कॉन्स्टिट्यूशन में आप देखो, ये पिक में देखोगे ना आप, इस पिक में यहाँ पे ये पिक रियल कॉन्स्टिट्यूशन की पिक है, फोटो है, उसके अंदर भगवान बुद्ध की फोटो है ये। अब ये क्वेश्चन आता है कि क्या रियल में यही थे भगवान? हाँ, भगवान बुद्ध की फोटो है किसमें? भाग पांच। भाग पांच किसका है? अपने इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का भाग पांच किससे संबंधित है? केंद्र से संबंधित है, केंद्रीय विषय विषय को लेकर संबंधित है, ठीक है। अब हम किसकी बात कर रहे हैं? हम तो मैं तुलनात्मक रूप से करना चाहूंगा ये बात भाइयों, आप समझने की कोशिश करना इस चीज को कि मैं अकबर के केंद्रीय शासन की बात कर रहा हूं, लेकिन यहाँ केंद्र नाम आया तो मुझे लगा कि आपको बताना चाहिए कि आज पॉलिटी में केंद्र कौन से भाग में आता है। दूसरा, अब देखो मैंने यहाँ तीन दो फोटो और लगाई। आज आप काम करना, जो अपना रियल कॉन्स्टिट्यूशन है, जो जिसको हैंड राइटिंग में लिखा गया है, ऐसा UPPSC में क्वेश्चन पूछते हैं कि कॉन्स्टिट्यूशन को लिखा किसने था, हाथ से किसने लिखा था, ऐसा क्वेश्चन पूछते हैं ना। देखो ये हैंड राइटिंग किसकी है, कि ये लिखावट किसकी है, तो किसकी है? प्रेम बिहारी नारायण रायजादा। किनकी है? प्रेम बिहारी नारायण रायजादा। ये आपसे क्वेश्चन पूछे, इसका जवाब दे देना। देखो चैप्टर अभी मुगलों पे है, लेकिन थोड़ा सा केंद्र का नाम है तो बताने की कोशिश कर रहा हूं, ठीक। अब यहाँ पे ये पार्ट है फंडामेंटल राइट्स। फंडामेंटल राइट्स के ऊपर एक ड्राइंग बनी हुई है। ये ड्राइंग है रामायण की। इसमें भगवान राम, सीता, माँ सीता और लक्ष्मण जी, इनकी यहाँ पे ड्राइंग बनाई हुई है। बात करते हैं पार्ट फोर की। भाग चार किसका है अपने कॉन्स्टिट्यूशन में? डीपीएस का। डीपीएससी का मतलब डायरेक्टिव प्रिंसिपल, नीति निदेशक तत्व है, किसी की नीति। तो इस पर भी यहाँ ड्राइंग बनाई बनी हुई है। ये ड्राइंग किन की है? यह है महाभारत की। इसमें कृष्ण जी उपदेश दे रहे हैं किनको? अर्जुन को। अब क्वेश्चन थोड़ा सा देखो, ये मैंने जो कहानी बताई, इस कहानी के पीछे मेरा मकसद ये है, UPPCS या यूपीएससी आपसे क्वेश्चन पूछे कि ये बनाई किसने थी ड्राइंग, हर पार्ट पे ड्राइंग है, ये बनाई किसने थी? बनाने वाले थे नंदलाल बोस। कौन थे? नंदलाल बोस। आप इसको जानने की कोशिश करना, ठीक है। आपसे पूछे तो इसकी कोशिश करना कि नंदलाल बोस के बारे में जवाब देना। अब आप वापस आते हैं अपने कॉन्स्टिट्यूशन पर, वापस बात करते हैं केंद्रीय प्रशासन की। कौन सा केंद्रीय प्रशासन? मुगलों की। देखो मुगलों पे इतने वीडियो हो चुके हैं, हम लोग बात भी कर चुके हैं। रवि कुमार कुशवाहा गुड इवनिंग बोल रहा है भाई किसी सालू दीदी को। सालू दीदी आपको गुड इवनिंग बोल रहा है भाई आपकी तरफ से, आपका छोटा भाई बड़ा भाई जो भी है रवि कुश, रवि कुमार कुशवाहा, उनका आप गुड इवनिंग लीजिए। देखो हम बात करते हैं केंद्रीय प्रशासन किन के? मुगलों के केंद्रीय प्रशासन की। तो सबसे पहले मुगलों में केंद्रीय प्रशासन शुरू होता है तो उस समय बाबर से शुरुआत होती है। तो आप बाबर के बारे में हमने वीडियो पढ़ा था। तो बाबर ने क्या कहा कि केंद्रीय सत्ता मेरे हाथ में रहेगी। बाबर ने खलीफा से अपने शासन की अनुमति ली नहीं ली। UPPSC क्वेश्चन पूछे आपसे कि खलीफा की परमिशन बाबर ने ली नहीं ली, क्या नहीं ली? बाबर ने खलीफा से प्रशासन बिल्कुल अनुमति बिल्कुल नहीं ली। दूसरा, मुगलों के अंदर अगर प्रशासन की बात करें, केंद्रीय प्रशासन की बात करें, बादशाह ही जज होता था, बादशाह ही लोकसभा, जैसे आज की लोकसभा कानून बनाते विधायिका, बादशाह ही न्याय, मतलब चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया वो मुगल बादशाह उस टाइम के होते थे। तीनों चारों चीजें वो होती थी, मतलब पावर का सेपरेशन, शक्ति पृथक्करण नहीं था, एक आदमी के पास ही पावर थी सेंटर में। कब? मुगल के टाइम। मुगलों के टाइम क्या थी? पावर एक आदमी के हाथ में थी, वो कौन था? बादशाह। ठीक। अब क्वेश्चन ये है, यहाँ पे मैंने पिक लगाई है, देखो UPPSC में क्वेश्चन आया हुआ है ये किसका क्वेश्चन आया हुआ है? ये पिक लगाइए मोंटेस्क्यू। मोंटेस्क्यू वही मोंटेस्क्यू फ्रांस के एक थिंकर होते हैं और इन्होंने 1748 में एक बुक लिखी थी, कानून की आत्मा, स्पिरिट ऑफ लॉ। कौन सी बुक लिखी थी? कानून की आत्मा। देखो मैं थोड़ा बहुत टॉपिक से नहीं भटक रहा हूं, लेकिन थोड़ा बहुत समझाने की, डीपली जाने की कोशिश। तो कानून की आत्मा किसने की? मोंटेस्क्यू ने। इसमें यह लिखा इस बंदे ने कि एक आदमी के पास सारी शक्ति नहीं रहनी चाहिए, पावर्स। अगर उसके पास सारी पावर्स रहेगी प्रशासनिक व्यवस्था की और न्यायपालिका की। हाँ जी, देखो थोड़ा बहुत लाइट वगैरह चली गई थी, थोड़ी टेक्निकल इश्यू समझो, उसको थोड़ी बहुत प्रॉब्लम समझो, लाइट जाने की वजह से एक बार सेटअप वापस बंद हुआ तो उसकी वजह से ये प्रॉब्लम आई है, ठीक है। तो आगे अपनी क्लास स्टार्ट करते हैं। देखो जहाँ पे हम थे, कहाँ पे थे? पावर ऑफ सेपरेशन पे। बहुत सारे लाइव से चले भी गए, ठीक है, धन्यवाद, वापस आओगे आप, अभी आ जाओगे दो तीन मिनट में। देखो पावर ऑफ सेपरेशन किस किसने दिया था? शक्ति का पृथक्करण है मोंटेस्क्यू ने, ठीक। अब खलीफा का पद ठुकरा के मुगल बादशाह ने कंट्रोल अपने पूर, पूरी सत्ता पे किसका कंट्रोल? मुगल बादशाहों का। तो आपको इसको लोगों ने थियोक्रेसी, थियोक्रेसी बोल सकते हो, मतलब कि कोई कहे कि ये मुगल साम्राज्य क्या थियोक्रेसी था, क्या आप बोल सकते हो? नहीं बोल सकते। क्यों नहीं बोल सकते? उसकी वजह थे नहीं बोलने की कि उन्होंने धार्मिक खलीफा को अपनी कोई अनुमति नहीं ली। किसमें, किसके लिए नहीं ली अनुमति? साम्राज्य के लिए। तो क्या मुगल राज्य क्या धार्मिक राज्य था? नहीं था। कब तक? औरंगजेब तक। देखो औरंगजेब से पहले जितने भी शासक था, शासक थे, उनके लिए आप ये शब्द यूज नहीं कर सकते धार्मिक। हाँ जी क्लियर है राम अनुज भाई, अब थोड़ी बहुत लाइट वगैरह चली गई थी बीच में, ठीक है। देखो धार्मिक राज्य था मुगल? नहीं, औरंगजेब से पहले की बात करें तो नहीं था। पावर ऑफ सेपरेशन में बता चुका हूं। इसी के साथ साथ बाबर अपने शुरू के केंद्रीय शासन में, देखो शासन की बात करना तो यूपीएससी क्वेश्चन पूछती है, यूपीएससी पूछेगी आपसे क्वेश्चन। आपसे मान लो ये पूछ लिया जहांगीरी क्या है, आपसे क्वेश्चन पूछ लिया जहांगीरी क्या है, आप क्या क्या लिखोगे वहां? जहांगीर लिखोगे? नहीं, जहांगीरी एक टर्म, एक शब्द है। जहांगीरी शब्द का मतलब क्या है, जहां बानी का मतलब क्या है, पूछ सकता है ना आपसे क्वेश्चन यूपीएससी। देखो बाबर ने ये दो टर्म दिए। बाबर ने कहा कि राज्य कभी भी हमारा काम जनता की रक्षा करना है, हम कभी भी पुलिस व्यवस्था नहीं लेके आएंगे। अब पुलिस व्यवस्था क्या होती है, आज सारे नेट पे सर्च करके देखोगे पुलिस व्यवस्था का वीडियो, पुलिस शासन क्या होता है? देखो पुलिस व्यवस्था ये होती है कि अगर कोई भी सरकार के बारे में कुछ बोले या सरकार के खिलाफ कुछ बोले कोई भी, तो लोग या सरकार उसके घर पे पुलिस भेज दे या उसकी आवाज़ बंद कर देना, या फिर उसकी कोई भी चीज़ हो उसकी प्राइवेसी में दखलंदाजी करना, व्यक्तियों के दैनिक जीवन में दखलंदाजी करना, अगर उस सरकार को, राज्य को, स्टेट को या पब्लिक पैलेस या लोक व्यवस्था को भंग नहीं कर रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं कर रहा है, फिर भी बार बार पुलिस का इंटरवेंशन होना, उसको परेशान करना, उसी को पुलिस राज्य कहा जाता है कि सरकार के खिलाफ बोलना नहीं, किसी को फ्रीडम नहीं हो, आज़ादी नहीं हो, तो उस राज्य को क्या बोलते हैं? पुलिस व्यवस्था। तो बाबर ने कहा कि हम कभी भी पुलिस व्यवस्था को स्थापित करने के पक्ष में नहीं है, हम तो जहां बानी वाले हैं। जहां बानी का मतलब है लोक कल्याण के लिए, अपने लोगों की रक्षा के लिए हमने राज्य की स्थापना की है। दूसरा, हमारे राज्य का टारगेट है जहांगीरी। जहांगीरी का मतलब है दूसरे राज्यों राज्यों को जीतना और अपने राज्य का क्षेत्र बढ़ाना। और आपसे कोई पूछे कि जहांगीरी का मतलब क्या है, तो आप सारे इसका क्या नाम लिखोगे? जहांगीरी का मतलब क्या बताओगे वहां पे? कि दूसरे राज्यों को जीतना, राज्य विस्तार, राज्य विस्तार। तो जहांगीरी का मतलब क्या है? राज्य विस्तार। किस किन के टर्म में? बाबर के टाइम की बात करूं मैं, केंद्रीय प्रशासन की बात कर रहा हूं। ठीक, सतीश गुड इवनिंग भाई आपको। ठीक, धार्मिक राज्य की बात कर चुका हूं कि मुगल धार्मिक राज्य नहीं था औरंगजेब से पहले। ठीक, अब उसी के समय कहते हैं कि आज अगर हम इंडिया का कॉन्स्टिट्यूशन की पार्ट की बात करते हैं, देखो डायरेक्टिव प्रिंसिपल हमने कहां से लिए, कहां से लिए? इमरजेंसी का प्रोविजन कहां से लिए? जर्मनी से लिया, ऑस्ट्रेलिया से लिया, आयरलैंड से क्या लिया, हमने लिया है ना दूसरे देशों से। उसी तरह मुगलों ने अपने प्रशासन में जो व्यवस्था बनाई थी वो बाहरी देशों से ली थी। देखो सबसे पहले व्यवस्था ये कि जो प्रशासन था, जो एडमिनिस्ट्रेशन था, उसमें पावर था, उस पावर को डिवाइड करने का तरीका, जैसे आज अपने पावर डिवाइड है, केंद्रीय सूची है, राज्य सूची है, समवर्ती सूची है, मतलब central list, state list, concurrent list. उसी तरह प्रशासनिक अधिकारियों के बीच में पावर को डिवाइड करने के लिए मुगलों ने मिस्र से यह पद्धति ली। आपसे क्वेश्चन पूछे कि कहां से ली ये पद्धति? मिस्र से। किन के बीच में अब डिवाइड कर रहे हैं? सूबेदार और दीवान। अब यहाँ पे सूबेदार और दीवान कौन है? देखो सूबेदार का मतलब है आज का सीएम। मुगलों में सूबेदार किसको बोला जाता था? आज अगर मुख्यमंत्री है प्रांत का, आज अपने राज्य हैं इंडिया में 28 राज्यों के जितने भी सीएम हैं, आप उन उस टाइम अगर मुगलों के टाइम में ये होते तो ये मुगल इन्हें क्या बोलते? सूबेदार। और दीवान किन्हें बोलते हैं? ये दीवान उन्हें बोलते हैं जो लगान का काम करता है। आप इसको गवर्नर के पद के साथ तुलना कर सकते हो। तो कहा कि इन दोनों की पावर को डिवाइड किया, ये कहां से लिया इन्होंने? मिस्र से। अब देखो मैंने आपने मैंने बोला कि मिस्र से लिया, रट लिया मिस्र। आपको काम करना है, क्या काम करना है? आपको सबसे पहले ये देखना है कि मिस्र कहां पे है। आप मिस्र की मैपिंग देखिए, देखो ये अफ्रीका है, अफ्रीका है। देखो अफ्रीका दो चीजों के लिए फेमस है, कौन सी?
कौन कौन सी रेखा? भूमध्य रेखा, ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न, कर्क रेखा और मकर रेखा, तीनों रेखाएं इसे जाती है। ठीक, मिस्र है यहाँ पे, ये मिस्र, यहाँ पे इसकी कैपिटल काहिरा, यहाँ पे एक रिवर है नील नदी, यहाँ से निकलती है। स्वेज नहर के बारे में आज देखोगे आप नेट के ऊपर, कहाँ पे स्वेज नहर? मिस्र में। स्वेज नहर किन को जोड़ती है? रेड सी और मेडिटेरियन सी, मतलब भूमध्य सागर को जोड़ती है। अब मिस्र के पड़ोसी देश भी देखोगे, मैपिंग करा करो, यूपीएससी UPPSC हिसाब से मैपिंग पूछेगी। अगर आप हर रोज मैपिंग नहीं करोगे ना, देखो आपको क्या लगता है कि मैप एक दिन कर लिया, नहीं, किसी भी देश का कभी भी नाम देखो, मैप देखो उसका। जैसे मिस्र के पास की कंट्री कौन है, इधर कौन है? लीबिया, इधर कौन है? सूडान, साउथ सूडान। ठीक, तो आज आपको पूरा काम करना है, अफ्रीका का पूरा मैप देखना है। तो इन्होंने कहां से ली, कौन सी प्रथा? प्रशासनिक अधिकारियों में, प्रशासनिक अधिकारियों की पावर का बंटवारा कहां से लिया? मिस्र से। दूसरा एक आता है मनसबदारी। मनसबदारी का मतलब है रैंक, जैसे आज अपने यहाँ पे आर्मी में होते हैं general, lieutenant, captain, colonel, rank होती है। उसी तरह मुगलों ने अपने ही सैनिक अधिकारियों को या राजाओं को रैंक दी थी। किसी को पांच हजार का मनसब है, सात हजार का मनसब। देखो अकबर ने सात हजार से ऊपर का कोई मनसब नहीं दिया, मतलब सात हजार का जो होता था वो जनरल के रैंक की बराबर होता था उसका, ठीक है, मतलब उसका ओहदा बड़ा होता था। फिर ये बढ़ता गया, बारह हजारी मनसबदारी हो गया, दस हजारी मनसबदारी हो गई। तो मनसबदारी व्यवस्था कहाँ से लेके आए मुगल? ये आपसे क्वेश्चन पूछे UPPCS, यूपीएससी की मनसबदारी व्यवस्था कहाँ से आई, क्या जवाब दोगे? मनसबदारी के बाद के बारे में आपने वीडियो देख लिए, क्वेश्चन पूछ लिया घुमा के कि मनसबदारी कहाँ से ली? सेंट्रल एशिया से। कहाँ से ली? मध्य एशिया से। अब मैं आपको यहाँ पे बोल दूं मध्य एशिया, तो आप क्या करोगे, रटोगे? नहीं, आज ही जाके देखो, पिछले साल यूपीएससी के एग्जाम में मध्य एशिया की कंट्री पूछी है कि किसके साथ बॉर्डर लगता है, पूछा गया है ये एग्जाम में। तो आज आप क्या करोगे, इन पांच सेंट्रल देशों की लोकेशन देखोगे और ये भी देखोगे कि कैस्पियन सी कहाँ पे है, ठीक, अरल सी कहाँ पे है, बालकस झील कहाँ पे है। देखो ये बालकस झील किसमें, कजाकिस्तान में, अरल सी, कैस्पियन सागर वगैरह, ठीक। इन पांचों को देखोगे, ये पांचों पहले कौन से स्टेट के थे, रशिया के थे, रशिया से अलग हुए। जब वर्ल्ड history पे बात करेंगे तो पढ़ेंगे। आज का आपका ये होमवर्क होना चाहिए। तो अब मैं केंद्रीय शासन की बात कर रहा हूं, उसके ऊपर आप समझे कुछ, ठीक। अब आगे करते हैं इसी चीज में शुरुआत। देखो भाइयों, अब आगे आते हैं मुगल बादशाह। केंद्रीय शासन में सबसे बड़ा पद था मुगल बादशाह का, ठीक है। पहले तो बताया उनका ढांचा क्या था। अब आता है मुगल बादशाह के बाद में पढ़ेंगे प्रधानमंत्री, सेनापति, ऐसे क्रम आ गया। मुगल बादशाह केंद्रीय शासन का सबसे शक्तिशाली आदमी, इसी के पास सारी ताकत। यह है मुगल बादशाह। ये अकबर की, जब अकबर सिंहासन पे बैठते हैं, ये तब की पिक है, उसमें उस समय की ड्राइंग बनाई हुई है। कब की? पंद्रह सौ छप्पन में अकबर गद्दी पे बैठते हैं। उस समय यह बनाया गया कि सारी की सारी पावर किसके पास है? बादशाह के पास। बादशाह जो चाहे वो कुछ कर सकता है। बादशाह को सलाह देने के लिए कौन होगा? अब मैं आपसे क्वेश्चन पूछूं छोटा सा, आज अपने राष्ट्रपति को सलाह देने के लिए कौन है? देखो कॉन्स्टिट्यूशन में कौन से आर्टिकल में लिखा है कि राष्ट्रपति को सलाह देने के लिए कौन होगा? मंत्रिपरिषद। कौन से आर्टिकल में? 74 और 75 पढ़े होंगे आपने। 74 में लिखा है ना आर्टिकल संविधान के, क्या लिखा है? चौहत्तरवें में कि राष्ट्र सलाह देने के लिए। ठीक उसी तरह इस बादशाह को सलाह देने के लिए एक मंत्रिपरिषद होगी। मंत्रिपरिषद तो आज का शब्द है ना, उस समय मंत्रिपरिषद को क्या बोला जाता था? UPPSC क्वेश्चन पूछे तो क्या बोला था? विजारत। क्या बोला जाता था? विजारत। आपको क्वेश्चन आया और आप इसका जवाब दे दोगे। ठीक, क्या बोला जाता है? विजारत। उसके बाद में मुगल बादशाह अकबर ने कहा कि भगवान से धार्मिक जितने भी इस्लामिक कानून वगैरह है, जितने भी धर्म के कानून है, उन पे अंतिम निर्णय मेरा होगा, खलीफा वगैरह का किसी का नहीं होगा। अब देखो दूसरी चीज, मुगल बादशाह ने दो चीजें शुरू की, झरोखा दर्शन और तुलादान। देखो झरोखा दर्शन मैंने पिछले वीडियो में बताया था कि झरोखा दर्शन और तुलादान किसने बंद किया? औरंगजेब ने। किसने बंद किया? आलमगीर, मतलब औरंगजेब। आप किसने बंद किया था ये? औरंगजेब ने। अब आपसे क्वेश्चन पूछ लिया, चालू किसने किया? कि तुलादान और झरोखा दर्शन किसने चालू किया? अब क्वेश्चन है, रटोगे यहाँ पे, रटना नहीं है भाई, समझना है। देखो झरोखा दर्शन क्या होता है, आपने देखा होगा शाहरुख खान आता है जब बर्थडे वगैरह होता है, अपनी बालकनी में आके ऐसे ऐसे करता है। ऐसे उसी टाइम किंग राजा अपनी प्रजा के लिए, हिंदू प्रजा के लिए बाहर अपने ऐसा झरोखा होता था महल के, पुराने महल वगैरह देखना आप, लाल किला वगैरह आगरा का और दिल्ली का भी देखना, इसमें ऐसे झरोखे हैं, इनसे बाहर आके जनता से हाथ हिलाना, इसे बोलते हैं झरोखा दर्शन। दूसरा तुलादान भी शुरू किया किसने? अकबर ने। क्वेश्चन पूछे तुलादान किसने शुरू किया? अकबर ने। अब तुलादान क्या है? तुलादान है कि व्यक्ति को अपने वजन के बराबर, अगर उसके वजन के बराबर कोई व्यक्ति तोल देता है, दान करता है, सबसे बड़ा दान तुलादान है। और हिंदुस्तान में तुलादान की अगर परंपरा शुरू हुई तो श्री कृष्ण जी से शुरू होती है। ये देखो तुला का मतलब देखी होगी आपने तुला, तो इस भगवान श्री कृष्ण बैठे हैं, ठीक है। तो ये तुलादान और झरोखा दर्शन किसने शुरू किया? अकबर ने। किसने शुरू किया? अकबर ने। अब आपसे वापिस मैं थोड़ा सा बोलता हूं कि आपसे पूछ क्वेश्चन पूछे विजारत का मतलब क्या है? मंत्रिपरिषद। घबराना नहीं है, जवाब देना आराम से। अब उसी समय क्या हो, देखो ये अभी मैंने बोला कि अकबर ओपनली कहता था कि इस्लामी कानून का अंतिम निर्णय कौन करेगा? मैं खुद अकबर करूंगा। अकबर का सीधा था। अब उसी समय अकबर का था वजीर, वजीर का मतलब है प्रधानमंत्री। अब अपना प्रधानमंत्री कौन से आर्टिकल में लिखा हुआ है? हिंदुस्तान के प्रधानमंत्री के बारे में कॉन्स्टिट्यूशन के संविधान कौन से आर्टिकल में लिखा हुआ है? 74 में भी लिखा हुआ है, 75 में लिखा हुआ है कि प्रधानमंत्री की कौन करेंगे? प्रेसिडेंट। अब यहां पर कौन है? वजीर। ये वजीर क्या था?
वजीर क्या थे? मुगलों के प्रधानमंत्री। उनकी नियुक्ति कौन करते थे? बादशाह। हमारे प्रधानमंत्री की नियुक्ति कौन कौन करते हैं? राष्ट्रपति, जो लोकसभा में जिनको ज्यादा बहुमत हो। उनके वजीर थे अबुल फजल। कौन थे? अबुल फजल। ये वजीर रहते हैं 1602 तक मुगल बादशाह के। जैसे अकबर की मृत्यु होती है 1605 में, और अबुल फजल प्रधानमंत्री रहते हैं कब से? ठीक है, 1500 आप 80 के आसपास लगाओ और 1602 तक प्रधानमंत्री रहते हैं। ये अपने ये बोलते हैं ओपनली मुगल बादशाह के बारे में कि मुगल बादशाह क्या है, साधारण मानव नहीं है, बहुत बड़ा मानव है। ठीक है, उनकी बुद्धि, विवेक, इन सब चीजों में कोई नहीं है। ईश्वर ने उनको इसीलिए भेजा है कि वो अधिक बुद्धि और विवेक के। ये किसने बोला? अबुल फजल ने। अब देखो मैंने अबुल फजल नाम लिया, आपस वापिस अबुल फजल नाम रटोगे, रटना नहीं है। एक क्वेश्चन बताता हूँ, एक क्वेश्चन आता भी है। देखो आपसे एक कोई पूछे अकबरनामा किसने लिखी, पूछते हैं ना एग्जाम में। देखो आपसे कोई एग्जाम में पूछे कि अकबरनामा किसने लिखी है, तो क्या जवाब देना है? बिल्कुल नहीं डरना है, अबुल फजल। देखो ये है अबुल फजल, पिक में देखो ये कौन? अबुल फजल। ये कौन? अकबर। ये उस टाइम की पेंटिंग है, अकबर है। ये अकबर को क्या दे रहे हैं? इनके हाथ देखो थोड़ा सा, अकबरनामा दे रहे हैं। और अकबरनामा किसने लिखी आपसे कोई क्वेश्चन पूछे तो अबुल फजल ने। अबुल अबुल फजल कौन थे? प्रधानमंत्री। किसके? अकबर के। ठीक, कब से कब? पंद्रह सौ सोलह सौ दो तक, पंद्रह सौ गुण गुण अस्सी से सोलह सौ दो तक। ठीक, क्या रहते हैं? प्रधानमंत्री। अब आगे चलते हैं। अब मैंने कहा कि प्रधानमंत्री की क्या पावर थी, आज प्रधानमंत्री के पास क्या पावर्स है, आज इंडिया के प्रधानमंत्री के पास क्या पावर्स, आपको पता है, आप पॉलिटी में जाके पढ़ोगे, सारे प्रधानमंत्रियों की लिस्ट याद करोगे, फर्स्ट से लगा के नरेंद्र मोदी जी तक सारी लिस्ट देखोगे। तो अकबर में प्रधानमंत्री का काल देखो, अकबर से पहले बाबर के भी प्रधानमंत्री थे, लेकिन अकबर के पहले प्रधानमंत्री कौन थे? क्वेश्चन पूछे, बैरम खां। यही वही बैरम खां हैं जिन्होंने अकबर को संरक्षण दिया, जिन्होंने अकबर को बड़ा किया। बैरम खां प्रधानमंत्री बनते हैं, बनते ही वो एक पद लेते हैं, क्या नाम लेते हैं? वकील का पद। वकील का मतलब था उस टाइम प्रधानमंत्री। क्या नाम था? आपसे कोई पूछे वकील का क्या मतलब है, वकील में आज के वकील की बात नहीं कर रहा हूं, एडवोकेट की, कि आज का वकील नहीं, मुगलों के टाइम आपको दे दे कि मुगल टर्मोलॉजी में वकील का मतलब क्या, आपको बोल दे कि वकील का मुगल कालीन शब्दों में वकील का क्या मतलब था, वकील का मतलब था प्रधानमंत्री। क्या मतलब था? पीएम। तो 1556 में बैरम खां, बैरम आपने मूवी देखी होगी जोधा अकबर वगैरह, बैरम खां को थोड़ा दिखाया जाता है, आप देखते हो बैरम खां।
बैरम खां। तो ये बैरम खां की ड्राइंग है। अब बैरम खां थे कौन? बैरम खां अकबर के जीजा भी थे। कैसे? बाबर की बेटी के साथ बैरम खां का क्या हुआ था? विवाह हुआ था। उसका नाम था सलीमा सुल्ताना बेगम। और ये अकबर की चाचा की लड़की थी सलीमा बेगम। ठीक, सलीमा बेगम की किसके साथ शादी होती है? बैरम खां के साथ में। बैरम खां किसके प्रधानमंत्री हैं? अकबर के। अब जैसे बैरम खां सत्ता में आते हैं तो प्रधानमंत्री के पावर का पूरा यूज करते हैं, किसी भी मंत्री को हटा सकते हैं। आज भी प्रधानमंत्री आर्टिकल 75 के तहत क्या कहते हैं? प्रधानमंत्री किसी भी मंत्री को हटा सकते हैं, हटा सकते हैं ना किसी भी मंत्री को। उसी समय बैरम खान यही पावर यूज कर रहा था, किसी भी मंत्री को हटा देता, कोई भी मंत्री को कोई भी मंत्रालय दे देता। जैसे ही बैरम खान ने यह पद छोड़ा, पद छोड़ते कब छोड़ा? 1560 में। 1560 में बैरम खान से प्रधानमंत्री का पद या वजीर का पद ले लेते हैं। लेने के बाद में अकबर प्रधानमंत्री या वकील के पद को नया नाम देते हैं, वजीर के पद को क्या नया नाम देते हैं? नाम यह है वकील ए, वकील यहां पे ए है, वकील ए मुतलक। क्या नाम देते हैं? वकील ए मुतलक। आपसे क्वेश्चन पूछे इसका नाम भी क्या है? प्रधानमंत्री। वजीर पूछे तो भी प्रधानमंत्री है। यह पद देके जितने भी पावर थी कि भाई मिनिस्टरों को हटाना वटाना, सारी पावर छीन ली और प्रधानमंत्री को एक एक्स्ट्रा डिपार्टमेंट दे दिया। देखो बहुत सारे आजकल मिनिस्टर वगैरह के पास एक्स्ट्रा डिपार्टमेंट भी होते हैं। कहा कि आप दीवानी का भी काम देखो, मतलब फाइनेंस मिनिस्टर का काम कौन देखेगा? दीवानी मतलब लगान संबंधित काम कौन देखेगा? प्रधानमंत्री। उसके साथ पद को क्या बोला? वकील है मुतलक, और या इनको दीवान भी बोला जाता था। थोड़े दिनों के बाद में क्या हुआ कि वापस वो पद चलता रहा, तो उस पद को वापस और क्या बोला गया? दीवान ए वजरात, दीवान ए वजरात ए कुल। आपसे पूछे दीवान ए वजरात ए कुल पद किसने स्थापित किया? अकबर ने। अब देखो कहानी ये है, अब ये काम क्या करता था? वित्तीय मामलों की देखभाल प्रधानमंत्री क्या करता था? प्रधानमंत्री के सारे काम थे, जो काम एक होम मिनिस्ट्री करते हैं वो काम प्रधानमंत्री भी करते थे। फाइनेंस मिनिस्टर का काम भी प्रधानमंत्री करते थे। कब? वजीर। कौन वजीर? मैं तो वजीर बोलना था, वजीर वकील कौन? बैरम खां। अब क्या देखो बैरम खां की एक छोटी सी बात बताता हूँ। बैरम खां को कहते हैं कि आप छोड़िए और मक्का मदीना की यात्रा पे यहाँ से निकल जाइए। बैरम खां को गुजरात में पाटन पे एक अफगान सरदार मार देता है। कहाँ पे? पाटन में। कब? 1561 में। अब बैरम खां की वाइफ कौन है? सलीमा सुल्तान बेगम। ये किसकी सिस्टर है? अकबर की। जैसे अभी अबुल फजल साहब कहते हैं कि अकबर बहुत नैतिक, मनुष्य में सबसे बुद्धि में महान। उन्होंने अपने गुरु की, जिन्होंने पाला पोसा, उनकी बीवी से शादी की, अपनी बहन से, अपनी कजन सिस्टर से शादी की। और उनके बेटे बैरम खान के बेटे का क्या नाम था? अब्दुल रहीम। ये कौन थे? नौ रतन नाम सुना होगा, बीरबल वगैरह नौ रतन।
नौ रत्न नाम सुना होगा आपने अकबर के। अपने नौ रत्नों में किसको जगह दी? अब्दुल रहीम को। किसने दी? अकबर ने। अब आगे चलते हैं। प्रशासन में प्रधानमंत्री की पावर में बता सकूं क्या क्या पावर थी। अब प्रधानमंत्री जैसे कि आज के प्रधानमंत्री हैं, तो आज भी इंडिया में प्रधानमंत्री क्या अकेले काम करते हैं? उनके नीचे सचिव होते हैं, सेक्रेटरी बोलते हैं, उनके नीचे ज्वाइंट सेक्रेटरी होते हैं। उसी समय वजीर को भी पांच अधिकारी दिए गए थे। कितने अधिकारी दिए थे? पांच अधिकारी। आईएएस लेवल, जैसे आज आईएएस लेवल के लोग बनते हैं सचिव, उसी टाइम आईएएस लेवल के पांच अधिकारी मुगल वजीर, मुगल बादशाह को दिए गए थे। पहला कौन था? दीवाने खालसा। तो दीवाने खालसा क्या करता था? खालसा का मतलब है राजा की जमीन, मतलब मुगल दरबार की जमीन, उस जमीन का प्रबंधन करना, उस जमीन पे कैसे खेती होने, कितना लगान लेना है, क्या फसल बोना है, वो अधिकारी तय करेगा। कौन? दीवान खालसा। ये किसके नीचे काम करेगा? प्रधानमंत्री, मतलब वजीर के नीचे, वकील के नीचे। आप वकील बोलो, वजीर बोलो, ठीक। दूसरा था दीवाने तन। अब जैसे मैंने यहाँ पे कार्टून लगाया, दीवाने तन का काम था तनख्वाह देना। तन का मतलब तनख्वाह, पैसे देना। कोई भी व्यक्ति आपसे पैसे मांग रहा है, ये काम कौन कर? दीवाने तन। आपसे पूछे दीवाने तन का मतलब क्या? दूसरा दूसरा डिपार्टमेंट कौन था वजीर के नीचे? पांच डिपार्टमेंट थे, और तीसरा डिपार्टमेंट कौन सा आएगा अब? वाकिया ए नवीस। ये नाम याद कर लेना, UPPSC आपसे पूछेगी वाकिया ए नवीस। क्या पूछेगी? वाकिया ए नवीस क्या है, इस टर्म का मतलब क्या है? इस टर्म के लिए अगर आपसे कोई पूछे कि वाक्य नवीस किसके लिए यूज किया जाता है, किसके लिए यूज किया जाता है, वाक्य नवीस का मतलब था, देखो ये फाइल्स वगैरह देख रहे हो आप, एक मैंने पत्थर लगाया कि जितने भी जानकारी थी राज्य की, उन राज्य की जानकारी ये डिपार्टमेंट रखेगा। दूसरा, पत्थर व्यवहार करेगा विदेशों से, तो वो कौन था? पत्थर व्यवहार करे वाक्य ए नवीस, ठीक। अब नेक्स्ट डिपार्टमेंट, एक डिपार्टमेंट का नाम है, इस डिपार्टमेंट का नाम याद रखना आप। देखो आज जैसे यहाँ पे मैंने गिरीश मुर्मू जी की फोटो लगाई है, गिरीश मुर्मू जी कौन है? कोई कमेंट में जवाब देगा इस चीज का? गिरीश मुर्मू जी कौन है? अभी कौन है? सीएजी क्या है? महानियंत्रक लेखाधिकारी, ठीक है, लेखा परीक्षक या कंट्रोलर तथा ऑडिटर जनरल ऑफ इंडिया। अब आपसे क्वेश्चन पूछे कंट्रोलर तथा ऑडिटर जनरल इंडिया है क्या, कौन से आर्टिकल में? आर्टिकल 148, 148 में कंप्यूटर तथा ऑडिटर जनरल सीएजी है ना अपने, कंट्रोलर तथा ऑडिटर जनरल है। ये क्या काम करते हैं? ये काम करते हैं सरकार का जितना भी ऑडिट वगैरह, पैसे वगैरह, उसको देखना, ऐसे ही देखना। उसी समय मुगलों के डिपार्टमेंट में कौन देखता था, कौन देखेंगे, हैं? उसको क्या बोलते थे? मुस्तोफी। क्या बोलते थे? मुस्तोफी। क्या बोलोगे? सीएजी, सीएजी को आज हम सीएजी बोलते हैं, सीएजी।
तो इसको आप क्या बोल सकते हो, मुगलों के टाइम में होते सपोज करो गिरीश कुमार जी, तो इनका पद का नाम क्या होता? मुस्तोफी। क्या नाम होता? मुस्तोफी। तो आप इसका जवाब दे दोगे क्या नाम होता? मुस्तोफी, ये नाम होता। अब गिरीश कुमार जी के बारे में पढ़ना, ये गिरीश कुमार इनका पूरा नाम है मुर्मुर, ये है कहां से? देखो आज का काम, गिरीश कुमार मुर्मुर, आपसे कोई पूछे जम्मू कश्मीर के पहले गवर्नर, देखो जम्मू कश्मीर को स्टेट से जब यूटी बनाया गया, यूटी का मतलब केंद्र शासित प्रदेश बनाया गया, तो फर्स्ट गवर्नर कौन थे? लेफ्टिनेंट गवर्नर यही थे। गिरीश कुमार एक आईएएस अधिकारी है, अरे पहले गुजरात कैडर में थे, ठीक है, ये चीज याद रखना। ये आते कहां से? उड़ीसा में। उड़ीसा में कहां से? मयूरभंज से। अब आप मयूरभंज देखोगे उड़ीसा में क्या बंगाल की सीमा लगती है मयूरभंज की, क्योंझर की, वेतरनी रिवर देखी होगी आपने कभी? ये देखो इंडिया, यहाँ पे उड़ीसा है, उड़ीसा में यहाँ पे एक वेतरनी रिवर है, वेतरनी रिवर के ऊपर ही मयूरभंज डिस्ट्रिक्ट है, वहां से आते हैं गिरीश कुमार। चलो आगे चलते हैं, आप, आप ये शब्द याद रखोगे क्या? मुस्तोफी, इस शब्द को आप याद करने की कोशिश करनी। विवेक सरोज लिख रहे हैं याद कराने का तरीका अच्छा लगा सर, धन्यवाद भाई विवेक आपको। अब याद ना भाई, मैं भी चाह रहा हूं आप भी पढ़ो, ठीक। अब एक, एक और डिपार्टमेंट था, किसके नीचे? प्रधानमंत्री के नीचे, वजीर के नीचे, क्या नाम था? मुशरिफ। अब मैंने मुशर्रफ नाम नहीं बोला है, पाकिस्तान के परवेज मुशर्रफ की बात नहीं कर रहा हूं मैं, मैं बात कर रहा हूं प्रधानमंत्री मतलब वजीर, मुगलों के वजीर का एक डिपार्ट, पांचवा डिपार्टमेंट मुशरिफ। मुशरिफ का मतलब था कि जो प्रधानमंत्री का कार्यालय था, वजीर का कार्यालय है, उसकी ध्यान रखना कि कोई घुसे नहीं एकदम। देखो जूम करके ये देख रहा है ये बंदा, ये देखो छोटा सा घर यहाँ पे थोड़ी पीपीटी में थोड़ा नीचे चला गया है, ठीक है, जूम करके देखना मतलब दफ्तर का रखवाला। तो मुशरिफ का मतलब क्या है? दफ्तर का रखवाला। आप इसे क्या बोल सकते हो? प्रधान वजीर के मुशरिफ का रखवाला। तो आप ये शब्द हो गया। अब आगे चलते हैं। देखो प्रधानमंत्री के पांचों डिपार्टमेंट में बता चुका हूं, आप इनकी बात भी करोगे। अब आगे अपने काम की बात करते हैं। देखो दूसरा पद आता है मीर बख्शी। प्रधानमंत्री के बाद में कौन सा पद पद आता है? मीर बख्शी। ये क्या है? कैबिनेट मिनिस्टर है। देखो आज भी कैबिनेट मिनिस्टर है। तो पहला कैबिनेट मिनिस्टर कौन है? वजीर। दूसरा मीर बख्शी। मीर बख्शी सबको पता है। मीर बख्शी का मतलब क्या है? सेनापति नहीं, सेनापति कौन होते थे मुगलों में? खुद मुगल बादशाह। मीर बख्शी सेनापति नहीं होते थे, दे दिया एग्जाम में गलत कर बैठोगे। ये होते थे डिपार्टमेंट, जो आर्मी का सेना अध्यक्ष डिपार्टमेंट है सेना का, उसके अध्यक्ष होते थे। अब ये काम क्या करते थे फिर? देखो अगर कभी आवश्यकता पड़ी, अभी तो मुगलों को में नहीं पड़ी, अगर आवश्यकता पड़ती तब मीर बख्श को वो सेनापति बनाते, उन्होंने बनाया नहीं। इनका काम था, पहला काम कि सैनिकों की ड्रेस तय करना, सैनिकों के लिए हथियार, सैनिकों के लिए खाने की व्यवस्था, सैनिकों के लिए ट्रेनिंग की व्यवस्था। दूसरा एक दागने की प्रथा। अबे दागना क्या होता है? आपने अपने गांव में कभी भी देखना, सांड वगैरह होता है उन पे यहाँ पे त्रिशूल वगैरह दागे रखते हैं ना हम, यहाँ पे पिछवा जो सांड का ये होता है आगे की तरफ और बैक साइड पर भी त्रिशूल छपा रहता है, उसे कहते हैं दागना। अब ये दाग प्रथा क्यों शुरू की थी? दागना मतलब शरीर पे कोई मोहर लगाना। ये देखो घोड़े के ऊपर दिख रहा है चार, ये चार, ठीक है। तो ये घोड़ों की, घोड़ों पर हाथियों पे दाग प्रथा थी, किस लिए थी कि जो भी मुंसिफदार सूबेदार जिसका घोड़ा था उसका नाम उस पर लगाता था। इस प्रथा का भी ध्यान रखना, कौन काम करेगा ये? मीर बख्शी। दूसरा, जितने भी सिपाही वगैरह था, जैसे ये सिपाही है मुगल, ये मुगल सिपाही की ड्रेस देख रहे हो आप, जैसे आज आर्मी की फौजी की ड्रेस देखी होगी आपने, एकदम बेहतरीन शूज कैसे होने चाहिए, अगर सियाचिन पे तो वहाँ पे कैसे जैकेट मिलने चाहिए, माइनस दस डिग्री टेम्परेचर वाले वाइल्ड क्राफ्ट के जैकेट से ही बेहतरीन जैकेट मिलने चाहिए। वैसे इन्हीं के लिए भी तय था कि कौन सा जैकेट पहनाना, ये कौन तय करेगा? मीर बख्शी। मीर बख्शी क्या करेगा? आर्मी की वैकेंसी निकालेगा। जैसे आज अपने डिफेंस मिनिस्टर है, उसी तरह मीर बख्शी को आप डिफेंस मिनिस्टर बोल सकते हो। आपसे कोई पूछे कि मीर बख्शी कौन थे? डिफेंस मिनिस्टर दे सकते हो ना उपाधि। और इनका काम क्या क्या था? घोड़े को दागना, रसद वगैरह कराना, सैनिकों की भर्ती कराना। तीसरा इनका काम एक और था कि आपसे कोई पूछे, एक शब्द पूछ ले, सर और खत, खत का मतलब लेटर, तो सर खत ये मुगलों में किस लिए यूज होता था टर्म? सर खत किस लिए यूज होता था? सर खत एक, ये क्या मीर बख्शी कागज लिखते, मीर बख्शी सैलरी बनाते, तभी जाके आर्मी के बंदों को सैलरी मिलती। अब सैलरी देता कौन? देखो अभी मैंने दिखाया था आपको कि आर्मी वगैरह को मुगल शासन में सैलरी देने वाले को क्या बोलते थे? दीवाने तन। कौन सा डिपार्टमेंट सैलरी देता था? दीवाने तन। कौन सा डिपार्टमेंट था? दीवाने तन। किसके अधीन था? वजीर के अधीन। ठीक, अब आगे, अब सैलरी बनाएगा कौन आर्मी की? मीर बख्शी। क्या बनाएगा सैलरी? दूसरा, मीर बख्शी का तीसरा काम और कौन? जितने भी कारखाने थे, क्या थे? जितने भी कारखाने थे मुगलों के, मुगलों के जितने भी महल वगैरह है, उनकी सुरक्षा मुहैया कराना, उनकी सुरक्षा करने के लिए सेना भेजना। जैसे होम मिनिस्टर, जैसे आज इंडस्ट्रियल, देखो सी I S F आपने नाम सुना होगा, सी I S F नाम सुना, सेंट्रल इंडस्ट्रियल सिक्योरिटी फोर्स। ये क्या करते हैं? सेफ्टी करती है सरकार में, जो भी अगर इंडस्ट्री वगैरह मेट्रो पर भी आप देख लो, उसी तरह की सेफ्टी मीर बख्शी दिलवाता था। महल की सुरक्षा, राजकुमारों की बॉडीगार्डों की सुरक्षा, इनका ये डिपार्टमेंट था मीर बख्शी का। आप याद रखोगे, भूलोगे नहीं। अब उसके बाद में सबसे इंपॉर्टेंट टर्म आता है मुगलों के टाइम। देखो एग्जाम में आपसे पूछेगा एग्जामिनर, सदर, उस सदर क्या है, रट लोगे? कितने दिन रटोगे भाई? समझने की कोशिश करो। मुगल बादशाह का देखो, अकबर के चार मिनिस्टर थे, कौन? पहला वजीर, दूसरा दीवान, तीसरा बख्शी, चौथा सदर उस सदर। ये चार ही कैबिनेट मिनिस्टर थे अकबर के टाइम। बाकी के कैबिनेट मिनिस्टर नहीं थे, स्टेट लेवल के मिनिस्टर थे, राज्य मंत्री के। आपसे पूछे अकबर के टाइम कितने मिनिस्टर थे, कैबिनेट मिनिस्टर मतलब मंत्री कितने थे प्रमुख? चार, ठीक। सदर उस सदर चौथे नंबर के। अब सदर उस सदर का मतलब देखो, मैंने यहाँ पे पिक लगाई है। सदर उस सदर का डिपार्टमेंट या मंत्रालय फर्स्ट टाइम मुगलों में अकबर ने ही शुरू किया था। किसके कहने पे? बैरम खां के कहने पे। बैरम खां कौन है? वजीर। अब सदर उस सदर है क्या, काम क्या करता है? देखो ये पिक लगाइए, पिक को देखो आप, ये मुगल बादशाह है, ठीक। ये है सदर उस सदर, ओके। सदर उस सदर का काम था धार्मिक मामलों पे महाराजा को एडवाइज करना, उनको सलाह देना। सर इसके नोट्स कैसे बनाएं? देखो भाई नोट्स के लिए तो मैंने पीपीटी बनाई है, वीडियो देखो एक बार, फिर आप स्लो में चलाओ, स्क्रीनशॉट ले लो। देखो जैसे मैं ऐसे होता हूँ, इनके स्क्रीनशॉट ले लो। फोन आपके पास है, टेक्नोलॉजी कौन सा, अब मैं आपको ऐसे बैठूंगा, ऐसे टीचरों की तरह बोलूँ, हाँ जी लिखिए, अरे वो तो नहीं करना ना कि उन्होंने तो बर्बाद कर दिया यूपीएससी को सब सब चीज़ों को। वो क्या करते हैं, आएंगे आप कहेंगे हाँ जी लिखिए, दो बार उबासी लेते हैं, चार लाइन बोलते हैं। टेक्नोलॉजी का यूज करो, साइड बाय स्क्रीनशॉट लो इसका, तभी मैं पीपीटी बनाता हूँ, वरना ऐसे हाथ से भी लिख सकता हूँ ना नोट्स के लिए। तो आप नोट्स की चिंता मत करिए, ठीक है, नोट्स वगैरह की चिंता मत करिए। क्या नाम भाई यादव जी आपका, ठीक। आगे सदर उस सदर, अब सदर उस सदर को उस समय एक और नाम से बोला जाता था। आपसे यूपीएससी या UPPSC क्वेश्चन पूछे कि सदर उस सदर को किस नाम से जाना जाता था? शेख उल इस्लाम। आपको नाम दे दिया शेख उल इस्लाम। क्या शेख उल इस्लाम का मतलब है जो बादशाह को धार्मिक मामलों पे सलाह देगा, जो विद्यालयों की या विद्वानों को, जो जितने भी विद्वान वगैरह थे, विद्वानों को प्रमोट करेगा या विद्वानों की संगोष्ठियां कराना, धार्मिक मामलों को मैनेज करना। जज नहीं है सदर उस सदर। आपको कहता कि सदर उस सदर का मतलब है न्यायाधीश, न्यायाधीश नहीं है सदर उस सदर। ये केवल धार्मिक मामलों पे शिक्षा देना या फिर शिक्षा की व्यवस्था करना या फिर एडवाइस देने वाले सदर उस सदर। दूसरा, दान दक्षिणा की व्यवस्था कराना। देखो इस पिक में नीचे देखो आप पेंटिंग में देखो, ये दान दक्षिणा दी जा रही है यहाँ पे लोगों को, ठीक। और जितने भी विद्वान लोग थे, अब विद्वान क्या होता है कि वो तो बोल के चले गए, खाने के लिए दाने भी चाहिए आदमी को, तो उसके पैसों की व्यवस्था कौन कराएंगे? सदर उस सदर। उन पैसों को क्या बोलते हैं? वजीफा। बहुत नाम सुना होगा वजीफा आपने, है ना। तो वजीफा क्या थी? सैलरी। किन की? विद्वानों के लिए। इसकी व्यवस्था कौन कराएंगे? सदर उस सदर। ये क्वेश्चन पूछ ले आपके सदर उस सदर के क्या क्या काम थे, जवाब देना डरना मत, ठीक। अब कहते हैं कि शेख गदाई बैरम खां बैरम खां है, बैरम खां पहला अगर सदर सदर कोई बना था कौन थे? शेख गदाई। आपको नाम पूछा कि पहले सदर सदर कौन बने अकबर के टाइम? शेख गदाई। ठीक, अब आगे चलते हैं। अब आगे भाइयों अपना काम। अब मैंने यहाँ पे एक मिनट एक मिनट एक चीज और नहीं बताई मैंने। ये देखो टर्म काजी उल कुजात। काजी उल कुजात का मतलब क्या है? काजी उल कुजात का मतलब है अगर सदर उल सदर अगर न्याय का भी काम करने लग जाए तब सदर उल सदर को क्या बोला जाएगा? काजी उल कुजात। काजी उल कुजात, ये यही बोला जाएगा। क्या बोला? काजी उल कुजात बोला जाएगा। आपसे क्वेश्चन पूछे तो जवाब देना है, ठीक। वैसे न्याय का काम नहीं करता था सदर उल सदर, अकबर ने करने भी नहीं दिया। अगर पूछे काजी उल कुजात का मतलब क्या है, अगर सदर उस सदर काम करता है, जज की कुर्सी पे बैठते हैं, जैसे आज प्रेसिडेंट है, प्रेसिडेंट की सीट वेकेंट, वाइस प्रेसिडेंट बैठते हैं, वाइस प्रेसिडेंट वेकेंट है तो कौन chief justice of the India वगैरह बैठते हैं ना सीट पे, लेकिन वो प्रेसिडेंट थोड़े माने जाते, कार्यवाहक माने जाते हैं। वैसे कार्यवाहक काम करते हैं जज का ये, तो काजी उल कुजात इनको बोला जाएगा। अब आगे देखो मुख्य न्यायाधीश, जैसे आज अपने चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया मैंने बोल दिया, मैंने बोला मुख्य न्यायाधीश, तो सबसे पहले दिमाग में आना चाहिए, जैसे मैं बोलता हूँ chief justice of India centre की बात है, तो आपको आर्टिकल 124 दिमाग में घूमना चाहिए। 124 से कहां तक है? 147। संविधान के कौन से भाग में? भाग 5। ठीक है, हर बार ऐसी चीजें देखो। अब मुख्य काजी को, मुख्य काजी का काम क्या था? जो आज अपने चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया जो काम कर रहे हैं, वही चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया का जो आज लेवल है, वही अगर चीफ ऑफ जस्टिस आज इंडिया अगर अकबर के टाइम होते तो उन्हें क्या बोलते हैं? मुख्य काजी बोला जाता। ये मुख्य काजी की पिक है। क्या है ये? कौन है? मुख्य काजी की पिक है। अब मुख्य काजी क्या करते थे? अकेले काम थोड़े करते थे, उनको एडवाइस देने के लिए कौन रखे जाते थे? मुफ्ती। ये कानून की व्याख्या करते थे। दूसरा, प्रांतों में और जिलों में जितने से देखो, आज आप देखोगे कॉलेजियम सिस्टम अपने हाई कोर्ट के जजों के बारे में अगर कॉलेजियम सिस्टम से कौन करता है? Chief justice of the India देते हैं ना अपना वो रिकमेंडेशन चार जजों के साथ मिलके। वैसे काजी, मुख्य काजी क्या करते थे? रिकमेंडेशन देते थे प्रांतों में। जो, जो प्रांत का मतलब है स्टेट, राज्य की बात कर रहा हूं मैं। उस समय कितने स्टेट थे? अकबर के टाइम 12 स्टेट थे, ठीक है, और जहांगीर के टाइम 20 थे, और आज 28 है। उनके प्रांतों में जैसे हाईकोर्ट के जज है, वैसे वहां पे अगर काजी नियुक्त करना तो वो ये काम करते थे। कौन? मुख्य काजी की सलाह से होता था। अब इसको थोड़ा ध्यान से देखना, ये भी अब ये कैबिनेट मिनिस्टर नहीं है, ये स्टेट मिनिस्टर के लेवल के दर्जे के इंसान है, ठीक है। इनका नाम क्या है? मुहतसिब। देखो मैंने पिछले वीडियो में बताया था मुहतसिब। देखो मुगल वगैरह ये कहते थे कि राज्य में अगर इन, इनका काम यही था कि जनता पे ध्यान रखना। इनका डिपार्टमेंट जो मंत्रालय था, कब तक? औरंगजेब से पहले की बात कर रहा हूं मैं, जिंदा पीर से पहले की बात कर रहा हूं मैं।
औरंगजेब था ना, उससे पहले की बात कर रहा हूं मैं, और शाहजहां से भी थोड़ा पहले की बात। इस बंदे का काम था, मुहतसिब का काम है ताकि नैतिकता का ध्यान रखना, कोई जुआ ना खेले, कोई दारू ना पिए, कोई वेश्यावृत्ति का धंधा ना करे, और सारे कपड़े उपड़े तो बेहतरीन पड़े तो शालीनता के साथ रखे और नैतिकता का पाठ पढ़ा। ये काम कौन करता था? मुहतसिब। दूसरा, उस समय जैसे आजकल मेजरमेंट, मैं आपसे क्वेश्चन पूछता हूँ, मेजरमेंट कौन सी स्टेट का है? सेंटर का है, स्टेट का है, कॉन्करेंट लिस्ट का है? मेजरमेंट नाप और तोल, नाप और बट्टा कौन से लिस्ट में है? उसी तरह नाप और तोल का जो पैमाने जो डिपार्टमेंट था वो किसके नीचे आता था? मुहतसिब के नीचे, इसके नीचे। जैसे औरंगजेब आते हैं, मुहतसिब को एक और काम दे देते हैं, एक और डिपार्टमेंट खोल के काम देते हैं, हिंदू मंदिरों को तोड़ना। अगर किसी ने हिंदू मंदिरों को तोड़ा था तो उस डिपार्टमेंट का अगर कोई हेड था तो वो ये थे मुहतसिब। ठीक है, तो मुहतसिब का आप नाम कभी भूलोगे नहीं। आगे चलते हैं दूसरे मिनिस्टर। देखो अब दूसरा मिनिस्टर, देखो आप कभी भी देखोगे कि राजा वगैरह रहते हैं तो उनके महल में जैसे वो निकले, भाई आज सुबह जाना, कौन सा जैकेट पहनना, हम लोग कौन सा खाना खाएंगे, क्या करेंगे, राज परिवार क्या खाएगा, राजा ने आज वो माला पहन रखी है, कल कौन सी पहनेगा, आज कहाँ पे रखेगा, खजाना कहाँ रखेगा, गिफ्ट कहाँ पे रखेगा, ये सारी चीजों का ध्यान कौन रखता था? मीर सामा। कौन रखता था? मीर सामा। देखो अभी यहाँ पे राजा खाना खा रहा है, मुगल मुगल दरबार, इधर मुगल दरबार में देखो नृत्य वगैरह चल रहा है, नाच गाना चल रहा है, ठीक है, ये सब चीजों का राज परिवार का ख्याल वगैरह, उनकी व्यवस्था वगैरह कौन ध्यान रखेगा? मीर सामा। इसके साथ साथ मीर सामा का पद, आपसे पूछे मीर सामा का पद का मतलब था राज परिवार के लिए सुख सुविधाएं उपलब्ध करवाना। दूसरा, मीर सामा का पद एक काम के लिए और फेमस था, जितने भी कारखाने थे, देखो आज इंडस्ट्रियल मिनिस्टर कौन है, उसी तरह उसी तरह जितने भी कारखाने थे उनका मिनिस्टर कौन था? मीर सामा। तो दो चीजें होंगे, शाही परिवार का ध्यान रखना और कारखानों का ध्यान रखना। जो मीर सामा बनता था वही बंदा क्या बनता था, चल के आगे वजीर बनता था। ठीक, अब आगे चलते हैं। देखो अब आगे एक शब्द मैंने लिखा है मीर आतिश। आतिशबाजी करते हो ना, फटाके वगैरह फोड़ते, क्या कर रहे हो भाई आतिशबाजी? तो तोप चलाओगे, तोप से तो गोला लिखता है, वो छोटा पटाखा छोटा होता है, भड़ करता है, तोप भड़ाक करती है, बड़ी है। जो इस डिपार्टमेंट का हेड होगा उसे क्या बोला जाएगा? मीर मीरी आतिश। क्या बोला जाएगा? मीरी आतिश। मैंने नीचे लिखा भी है पीपीटी में, मंत्री पद नहीं है, ध्यान रखना। ये कौन है जो बंदूक का बारूद लेके आएंगे? मीर आतिश का काम क्या था? तोप खाने का ध्यान रखना, नई नई तोपें बनाना। जैसे अकबर ने तोपों को ऊंट के ऊपर रखे बनाया, ये मीर आतिशी का कमाल था। जैसे आज हम अगर रॉकेट वगैरह, ब्रह्मोस मिसाइल आज अपनी, ठीक है, है डीआरडीओ नाम सुना है, डिफेंस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन जो अपना डिपार्टमेंट, उसी तरह मीर आतिशी, याद रखना है शब्द। ठीक, इनका काम क्या था? तोप खाने की व्यवस्था, नई नई तोपें वगैरह बनाना। ये काम किसका? मीर आतिशी का। अब आता है यह शब्द दरोगा ए डाक चौकी।
अब ये क्या है, दरोगा डाक चौकी था क्या है? दरोगा बोल दिया, डाक चौकी बोल दिया। देखो दरोगा डाक चौकी था गुप्तचर विभाग की सूचनाएं प्रांतों की वहां तक पहुंचाई। कौन था? गुप्तचर विभाग। कौन सा विभाग है? गुप्तचर विभाग। ठीक, कौन? दरोगा ए डाक चौकी का काम क्या है? गुप्तचरी करना, सीआईडी करना। ठीक है, वो जय वो दया वाला की बात नहीं कर रहा हूं तो सीआईडी आती है। दरोगा ए डाक चौकी। और दूसरा वाक्य ए नवीसों की क्या करना? नियुक्ति करना। कौन करेगा? दरोगा ए डाक चौकी। वाक्य ए नवीस क्या करेंगे? जितने मैंने पिछले बताया था डिपार्टमेंट है ये, इनकी नियुक्ति कौन करेगा? दरोगा डाक चौकी। कहां पे करेगा? राज्यों में, प्रांतों में। जितने भी खत वगैरह होंगे, जितना भी सारी सूचनाएं होंगे, वो दरोगा डाक चौकी। डाक डाक चौकी क्या करेंगे? जैसे आज गवर्नर क्या करते हैं, राज्य की कोई भी रिपोर्ट है सेंटर को देते हैं, राष्ट्रपति शासन लग जाता है ना, उसी तरह ये इनका काम। आप देख लेना, दरोगा डाक डाक चौकी क्या है। दूसरा, अब ये तो हो चुके प्रांत के पूरे सब्जेक्ट, प्रांत के मंत्री, कैबिनेट मंत्री सेंटर के। अब बात करते हैं स्टेट वालों की। ये देखो मुगल साम्राज्य, ठीक, अकबर ने इतना जीता, ये अकबर का जीता हुआ, ये मैं बात कर रहा हूं, इधर है कंधार वगैरह, ये काबुल वगैरह, ठीक, ये सिंध का प्रांत अकबर ने इतना जीता। शाहजहां ने अहमदनगर जीता, अहमदनगर वाला। अरे इधर बीजापुर और गोलकुंडा किसने जीता? औरंगजेब ने। वीडियो बना चुके हैं ना गोलकुंडा पे और बीजापुर पे, हैं। अब देखो बाबर के टाइम कितने राज्य थे? बाबर के टाइम जब शुरुआत, सॉरी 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 माफी भाई, अकबर के टाइम, अकबर के टाइम कितने राज्य थे शुरू में? बारह। जब अकबर 1606 में, 1605 में जब अकबर की मृत्यु होती है तब तक उसके कितने राज्य होते हैं? पंद्रह। जहांगीर के टाइम भी राज्य पंद्रह ही रहते हैं, क्यों वो ज्यादा एकदम वो आर भोग विलास वाला आदमी था, पेंटिंग वगैरह करता, ज्यादा शौक नहीं था उसको। शाहजहां के टाइम कितने थे? अठारह। कितने थे? अठारह। अब उसके बाद में औरंग अठारह क्यों गए? देखो अहमदनगर वगैरह बढ़े तो तीन बढ़ गए, पूछे। और औरंगजेब के टाइम कितने प्रांत थे? बीस। अब भाई इन प्रांतों का भी तो मैनेजमेंट करना है ना, इनके लिए भी अधिकारी चाहिए। आज अपने हिंदुस्तान में आठ यूटी है, उनके लिए भी लेफ्टिनेंट गवर्नर है किसी के लिए, ठीक है। अट्ठाईस राज्य हैं, उनके लिए क्या है? अट्ठाईस राज्यों के लिए है, अट्ठाईस राज्यों के लिए सीएम है ना। उन्हीं तरह अब बात करते हैं यहाँ पे कौन सीएम है कौन क्या है। देखो सबसे पहला पता सूबेदार का। अब आपसे कोई पूछे सूबेदार का मतलब, ये देखो ये है सूबेदार, सॉरी हाँ ये है सूबेदार। पिक में दिखा, सूबेदार का मतलब है प्रांतों का सीएम, आज का सीएम। दीवान, ये दीवान कहां से मनोनीत होता था? सूबेदार के पास सूबेदार के क्या क्या काम होते थे? राज्य में शांति व्यवस्था बनाए रखा, मुख्यमंत्री का तो यही काम है। स्टेट लिस्ट में देखो, हेल्थ वगैरह, साफ सफाई वगैरह, सब कुछ शांति करना है, यही काम सूबेदार का। सूबेदार को क्या बोल सकते हो आज के सीएम? आपको कोई पूछे सीएम का आर्टिकल कहां से शुरू होता है, तो आप एक सौ तिरसठ और एक सौ चौसठ दोनों पढ़ोगे आज, ठीक। कहां पे पढ़ोगे जाके देखना कि कौन से स्टेट के सूची के अंदर ये, सॉरी स्टेट वाले में एक सौ तिरसठ एक सौ चौसठ में आते हैं। अब दीवान क्या है? दीवान को आप तुलना गवर्नर से कर सकते हो। किससे कर सकते हो? अब गवर्नर से। गवर्नर कहां से शुरू होता है? आर्टिकल एक सौ तिरपन से। अब दीवान का काम क्या था? दीवान का काम वो ये जो गवर्नर का है। देखो गवर्नर के पास अभी पावर्स कम, उसमें दीवान के पास फुल पावर थी, पैसों का काम उसके पास। दीवान की नियुक्ति कौन करता था? आज भी गवर्नर की नियुक्ति कौन करता है? सेंटर। दीवान की नियुक्ति कौन कर रहा है उसमें? सेंटर। सेंटर का मतलब केंद्रीय, मुगल सेंटर। दीवान, तो दीवान समझ गए। और दीवान में और सूबेदार को मिलकर राज्य चलाना था, दोनों एक दूसरे को हटा रखो। आज भी राज्यपाल और मुख्यमंत्री को मिलकर राज्य चलाना होता है, उसी तरह दीवान को चलाना। दूसरा, सूबेदार कभी भी अपना, देखो यहाँ पे कोई दरबार नहीं लगा है, ये नॉर्मल बैठक है। सूबेदार कभी दरबार नहीं लगा सकता, कभी दान पुण्य नहीं कर सकता। ये सूबेदारों को बदलते भी रहते थे, ठीक है। सूबेदार समझ जाओगे क्या था प्रांतों का। दूसरा बख्शी। अब जैसे मीर बख्शी क्या था सेना का सेंटर में, उसी तरह जैसे हम कहते हैं कि होम मिनिस्टर सेंटर में भी और स्टेट में भी है, उसी तरह बख्शी। बख्शी का काम वही है जो काम किसका था, है वही काम जो मीर बख्शी करते थे, वही काम राज्यों के लिए सूबेदार के लिए करते थे। दाग प्रथा वगैरह सारी की सेनाओं को ट्रेनिंग देना। जैसे आज अगर दिल्ली पुलिस सेंटर की है, बीएसएफ वगैरह सेंटर, इनको ट्रेनिंग वगैरह सेंटर देती है, आर्मी को सेंटर देती है, स्टेट पुलिस को ट्रेनिंग कौन देती है? स्टेट का डिपार्टमेंट देता है ना। उसी तरह बख्शी स्टेट के होम मिनिस्टर के बराबर आप समझ सकते हो इनका पावर। फिर आता है वाक्य नवीस। अब वाक्य नवीस वापिस वो गुप्तचरी वाला काम तक खत वगैरह रखना। मीर बख्शी को अधिकतर वाक्य नवीस का भी काम दे दिया जाता है। जैसे आज गवर्नर कोई भी कर लेटर लिख दे कि भाई यहाँ व्यवस्था अच्छी नहीं है, सरकार गिराओ, तो सेंटर उसके ऊपर कार्रवाई कर सकती है। उसी तरह अगर मीर ये बख्शी वाक्य नवीस का पद मिल जाता है, अगर वाक्य नवीस लिख के दे देता है सूबेदार के, वो सूबेदार को हटा दिया जाता है, वहां राष्ट्रपति शासन मतलब मुगल शासन लागू हो जाता है। ठीक, वाक्य नवीस आप इसके बारे में पूछे तो जवाब दोगे मेरे भाई, और इसके ऊपर हिचकिचाहट नहीं करोगे। अब तीसरा आता है कोतवाल। कोतवाल कौन थे? कहते हैं हमारे सैया कोतवाल जी। तो कोतवाल कौन थे? कोतवाल थे बड़े जितने भी नगर थे उन नगरों के पुलिस अधिकारी। देखो आप आज भी देखोगे बड़े बड़े नगरों में कमिश्नर प्रणाली चालू कर, वो स्टार्ट कर दिया। आप आज सर्च करोगे कमिश्नरेट प्रणाली क्या है, वीडियो बनाऊंगा मैं। उसी तरह कोतवाल के पास पूरी पावर थी नगर में शांति व्यवस्था करना। शांति मतलब सब चोर उचक्कों को सबको आउट, छपरियों को सबको आउट, कि शांति से बैठो, लोक व्यवस्था बनाए रखो आप। दूसरा स्वच्छता, देखो अब नाली वगैरह साफ करने का काम किसका आजकल एमसीडी का होता है ना, लेकिन उस समय कौन कराता था? कोतवाल। यात्रियों की देखभाल वगैरह कोतवाल, सारे काम कोतवाल के थे। कोतवाल के पास सेना भी रहती थी थोड़ी बहुत। तो पूछे तो कोतवाल तो सब जानते हैं। आगे आते हैं सदर काजी। अब सदर काजी क्या है? प्रांतों की बात है। सदर काजी का वही पद है जो हाईकोर्ट के जज का पद है। सदर काजी की कौन नियुक्ति? देखो सदर और काजी, सदर अलग काजी, दोनों का एक ही पत्ता। देखो सदर पहले क्या काम करता है सेंटर में? सदर उस सदर क्या काम करता है? बादशाह को सलाह देता है। ये क्या करेगा सदर? यहां पे सदर काजी एक ही, दो, दो आदमी को एक ही दे दिया, मतलब ये जज भी हैं, बादशाह को सलाह भी देंगे। बादशाह को नहीं, सूबेदार को। सूबेदार का मतलब सीएम को क्या देंगे? एडवाइस देंगे। अब ये हाईकोर्ट की तरह जज थे। और आप देखोगे हाईकोर्ट कौन, कौन से आर्टिकल से स्टार्ट होता है? 214 से लेके 231, चैप भाग 5, चैप्टर कौन सा, सॉरी चैप्टर 5 भाग 6 इंडियन का कॉन्स्टिट्यूशन में हाईकोर्ट भी आप देखोगे मेरे भाइयों। अब आगे चलते हैं। अब देखो प्रशासन में प्रांत, प्रांत के नीचे कौन आता है फिर? देखो भारत में हम बात करते हैं इंडिया, इंडिया के नीचे राज्य, राज्य के नीचे डिस्ट्रिक्ट, जिला, ठीक है। अब यहाँ जिला, जिले को क्या बोला जाता था मुगलों के टाइम? सरकार। आपसे पूछे कि सरकार का मतलब क्या? सरकार का मतलब गवर्नमेंट नहीं है। अरे वो अमिताभ बच्चन वाली मूवी का भी नहीं है, छोटे सरकार वगैरह क्या थी, वो एक मूवी थी। तो सरकार का मतलब है मुगलों के टाइम डिस्ट्रिक्ट को क्या बोला जाता है? जिले को सरकार। आज जिले का बॉस कौन? देखो अगर प्रशासनिक बॉस का मतलब ऐसे होगा, अगर गुंडों के लिए कौन, मतलब व्यवस्था शांति वगैरह कौन करेगा? एसपी। तो एसपी को आप क्या बोल सकते हो? फौजदार। ये कौन है? फौजदार। फौजदार को क्या बोला जाता था? एसपी। जितने भी शांति व्यवस्था बनाने का काम था फौजदार का काम था। तो फौजदार क्या था उस टाइम का? एसपी। आज के टाइम का एसपी। अगर आज के एसपी अगर मुगल के टाइम होते तो क्या क्या बोले जाते हैं उनके? फौजदार। ठीक है। उनको मुसी पे मुसी फार्म, ये शेरशाह सूरी के टाइम बोला भी जाता था। अब आगे आते हैं, एक शब्द आता है अमल गुजार। अमल गुजार का देखो ये एसपी की पिक वगैरह लगे। अमल गुजार का मतलब क्या है? डीएम। डीएम का क्या है? डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट का। उनका काम यही है, लगान वगैरह इकट्ठा करना। तो जिले का लगान जो इकट्ठा करता था उसका नाम क्या है? अमल गुजार। तो अमल गुजार को आप क्या बोल सकते हो? डीएम। ठीक, आपसे पूछे अमल गुजार का मतलब क्या है? दीवान या लगान इकट्ठा करना। जो लगान इकट्ठा करेगा उसे क्या बोला जाएगा? जो दीवानी का काम करेगा या फिर लगान इकट्ठा करेगा वो क्या है? अमल गुजार। कहां की बात कर रहा हूं मैं? डिस्ट्रिक्ट की। ठीक, अब देखो कलेक्टर काम करता तो कलेक्टर के भी सहायक भी होते हैं ना, असिस्टेंट वाले, थोड़े बहुत सहायता वाले या नई जो नए नए ट्रेनी होते हैं आईएएस वगैरह वो भी काम करते हैं। तो उनको क्या बोला जाता है?
बित्ती ची अलम अमल गुजार, इनका काम क्या था? जितना भी आय व्यय था उसका वर्णन रखना बादशाह की, और ये तय करना कि इस डिस्ट्रिक्ट से कितना लेना है, रसीदें तय करना कि इसकी रसीद कटी। आज भी आप देख लो रसीदें वगैरह कटती है ना किसानों की, तो रसीदें कटी नहीं कटी, भूमि के रिकॉर्ड आप कहीं भी जाके देखो, तहसील में जाओगे, डिस्ट्रिक्ट में जाओगे, आपके जमीन के डॉक्यूमेंट्स मिल जाएंगे, ये नक्शे वगैरह कि हाँ ये इस डिस्ट्रिक्ट का ये नक्शा है, इसका ये खेत है, इसका देखते हैं ना। तो ये सारी रिकॉर्ड वगैरह कौन रखेगा? ये आपको कोई पूछते बिकची बित्ती कची अमल गुजार का काम क्या है? ये अमल गुजार के असिस्टेंट थे, सहायक थे। अमल गुजार कौन है? डीएम, आज के आईएएस, आप भी बनोगे, ठीक है। अब एक नीचे पद आता है खजानदार। खजानदार क्या होता था कि जांच पड़ताल कर, वो भाई खाता होता ना, उसकी जांच पड़ताल करने वालों क्या कहा जाता? खजानदार। अब आगे चलते हैं। अब देखो मैंने बात की डिस्ट्रिक्ट, डिस्ट्रिक्ट के बाद में क्या आती है? आप डायरेक्ट गांव गांव थोड़े जाते हो, तहसील आती है ना, तो उस समय उनको क्या बोलते थे? परगने। तो अब तहसील में आप आज देखोगे क्या यूपीएससी वाले सिविल से जो सर्विस वाले हैं, क्या उनको लगाया जाता था? आज आज लगाया नहीं। कौन किसको लगाया जाएगा तहसील में? जो स्टेट पीसीएस वाले हैं, जो एसडीएम की तैयारी करते हैं तहसील में, वो क्या बनेगा? डीएसपी। डीएसपी वगैरह बनते हैं शायद। देखो मेरे को इस पर कंफर्म नहीं, मैं समझाने की कोशिश करना हूं, ठीक है। तो उसको क्या बोला? आज आप डीएसपी को सिकदार बोल सकते हो। आज का डीएसपी अगर उस टाइम होते, मुगलों के टाइम, उन्हें क्या बोलते हैं? सिकदार। ये क्या करेंगे? तहसील में, जिले में नहीं, तहसील में शांति व्यवस्था बनाए रखेंगे, सैनिक अधिकारी। अब एसडीएम, एसडीएम यूपीपीसीएस वगैरह, राजस्थान पीएस पीसीएस, एमपीपीसीएस, हरियाणा पीसीएस जो बनता था, उन्हें क्या बोला जाता है? एसडीएम को आमिल या करोड़ी। अब करोड़ी क्यों बोला जाता था? करोड़ी आपको बोलते करोड़ी, करोड़ी इसलिए बोला जाता था जिस तहसील से लगान अगर एक करोड़ के आसपास हो तो उसको आमिल भी बोला जाता था, ठीक। अब आपको कोई पूछे पोतदार क्या है? पोतदार खंगाची, ये भी खजाने की क्या करता था? सुरक्षा करने वाले को बोला जाता था। लास्ट में एक नाम आ रहा है कानूनगो। कानून का था पटवारियों का बॉस। जितने भी गांव के पटवारी थे, देखो पटवारी सरकारी नहीं है, मुगलों में पटवारी सरकारी बिल्कुल भी नहीं था, ठीक है। क्या था? कानूनगो उनके ऊपर अधिकारी थे, ये प्राइवेट गांव से ही थे। दूसरा है कारकुन। अब मैंने कारकुन की यहां पिक लगाई, आप समझ सकते हो कारकुन का मतलब क्या है। कारकुन का मतलब क्या है? कारकुन का क्या मतलब है? कारकुन का मतलब है क्लर्क या बाबू, ठीक।
ठीक, कारकुन। देखो अभी 10-15 मिनट के लिए सर से मैंने परमिशन मिला कि थोड़ी आगे क्लास चलाएं तो टाइम हो गया। तो कारकुन कौन है? बाबू। आगे चलते हैं आगे। अब देखो मैंने बात की तहसील के लेवल की, अब गांव में क्या प्रशासन था? मुगलों ने कभी भी गांव के प्रशासन में हस्तक्षेप मतलब इंटरफेयर ही नहीं किया। गांव में कोई हस्तक्षेप नहीं किया कि गांव का प्रशासन जैसे परंपराओं से चलता आ रहा है वैसा ही गांव का प्रशासन चलाए चलेगा। और कौन चलाएंगे? उनको क्या बोलते थे गांव, जैसे आज सरपंच बोलते हैं तो उस टाइम क्या बोला जाता था? चौधरी या खूत, या देखो चौधरी, खूत या मुकदम, मुकद्दम, ठीक है, इनको बोला जाता था। किनको? गांव के प्रधान को। अरे प्रधान होते थे। दूसरा गांव के अंदर एक होता था पटवारी। कौन होता था? पटवारी। अब पटवारी का क्या होता था? एग्जाम होता था। आजकल एग्जाम होता है, उस टाइम एग्जाम नहीं होता था। वंश के आधार पर ही पटवारी बनते थे, मतलब बाप पटवारी तो बेटा पटवारी, ठीक है। पटवारी को पटेल भी बोलते थे, देशमुख भी बोलते थे, ठीक है। तो क्या बोलते थे पटवारी को? पटेल भी बोलते थे और देशमुख भी बोलते थे। इसको मुगल अपना जो भी राजस्व था उसका एक परसेंट देते थे। अब गांव को आज हम गांव बोल रहे हैं, उस समय गांव को क्या बोला जाता था? गांव को बोला जाता माउदा या दिही। क्या बोला जाता? माउदा या दिही। दूसरा, जैसे गांव आप देखते ग्राम पंचायत होती है, ग्राम पंचायत में छोटे छोटे गांव होते हैं, तो हम उन्हें कहते हैं यार ये तो ग्राम पंचायत है, उन छोटे गांवों के भी नाम होते हैं। उनको क्या बोला जाता था? उनको बोला जाता था नागला। क्या बोला जाता? नागला। अब इस पिक में आप देखो, ये है एक मिनट चौकीदार। अब चौकीदार का काम होता है गांव की रक्षा वगैरह करना, गांव का पुलिस प्रशासन संभालना। और बाकी जो भी गांव का सरपंच ही प्रधान जो होता था, चौधरी खुतम, वो क्या करता था? वो ही जज होता था सारी चीजों के। मुगल वगैरह कोई इंटरफेयर नहीं करते किसी भी चीज में, ठीक। और इस पिक में अभी लास्ट एक मिनट अपनी देखो, ये है चौधरी यहाँ बैठे हैं, ये पटवारी बैठे हैं, ये चौकीदार बैठे हैं, ये गांव की प्रजा का दिखाया गया है। अब आगे का आप कंटिन्यू रखेंगे इसका पार्ट सेकंड और सारा बयान।